Microsoft Word के आज की वीडियो में हम जानेंगे Student ID Card त्यार करना बार्गोड के साथ यहाँ पर डिजाइन करेंगे हम Student ID Card सबसे पहले हम Size Set कर लेंगे Size Set करने के लिए हम यहाँ Layout पर क्लिक करेंगे और यहाँ Size पर क्लिक करेंगे यहाँ नीचे More Paper Size पर क्लिक कर देंगे यहाँ पर हम Size ले लेंगे Width लेंगे हम 9 cm और Height लेंगे हम 6 cm और यहाँ से OK कर देंगे तो यह ID Card का Size आ जाएगा यह Size हमने सेंटीमिटर मिलिया है यहाँ से यह Cooler को यहाँ Full Page पर कर देंगे यहाँ से भी इसको Full Page पर कर देंगे यहाँ डिजाइन पर जाएंगे और यहाँ Page Border पर क्लिक करेंगे और यहाँ से यह Box पर क्लिक करेंगे और यहाँ यह Width को Custom करेंगे हम यहाँ पर इसकी Width लेंगे 3PT यहाँ Options पर क्लिक करके अम Margin Top, Bottom और Left और Right में 1PT कर देंगे यहां भी 1 करेंगे यहां Bottom में भी 1 करेंगे और Left में भी 1 और यहाँ पर भी Right में भी 1 यहाँ पर Okay करेंगे और यहाँ से Okay कर देंगे अब देख सकते हैं यहाँ पर Border का Effect आ गया है थोड़ा Zoom In कर लेंगे इससे थोड़ा काम करने में जी हो अब यहां insert पर जाएंगे shapes पर जाएंगे और यहां से यह rectangle shape insert कर लेंगे यहां पर इस तरह से draw कर लेंगे format पर जाएंगे shape fill पर जाकर color change कर देंगे हम यहां यह blue color ले रहें आप कोई अन्य color भी ले सकते हैं shape outline पर जाएंगे और no outline कर देंगे इसमें हम टाइप कर देंगे student identity card text को select करेंगे और home पर जाकर यहां font size increase कर देंगे और यहां से बोल्ट कर देंगे फिर से insert पर जाएंगे shapes पर click करेंगे और यहां से यह rounded rectangle shape ले लेंगे और यहां पर draw कर लेंगे इस तरह से size access कर लेंगे shape fill पर जाएंगे और यहां से no fill कर देंगे यह shape outline पर जाएंगे और यहां से outline कर देंगे one and half pt अब हम यहां पर picture insert कर लेंगे shape fill पर जाएंगे picture पर click करेंगे और यहां from a file पर click कर देंगे और यहां से उस पिक्चर को select कर देंगे और insert कर देंगे आप देख सकते हैं यहां पर student की picture insert हो गई है फिर से insert पर जाएंगे shapes पर क्लिक करेंगे और यहां से text box insert कर लेंगे और यहां पर draw कर लेंगे इस तरह से यहाँ पर student की information को फिल कर लेंगे जैसे नेम के बाद में son of के बाद में class और यहाँ पर टाइब करेंगे roll no लेंगे इंके यहाँ पर date of birth जो भी date of birth है यहाँ पर टाइब कर देंगे और नीचे एड्रस टाइप करेंगे अगर मोबाइल नंबर जो भी मोबाइल नंबर है कंट्रोल एप्रैस करके टेक्स को सेलेक्ट कर लेंगे और यहां हों पर जाएंगे और यहां लाइन इन स्पेसिंग पर लिक करेंगे यहां से यह रिमूर स्पेस आफ्टर पेराग्राफ पर क्लिक कर देंगे पॉंट साइज कम कर देंगे इसको कर देंगे हम 10.5 वोल्ड कर देंगे यहां से टेक्स बॉक्स को थोड़ा छोड़ा कर देंगे इस तरह से format पर जाएंगे shape fill पर जाकर no fill करेंगे shape outline पर जाएंगे और no outline करेंगे और इसको अब यहाँ पर adjust कर देंगे इस तरह से यहाँ पर inheadings के color को change कर देंगे यहाँ color ले लेंगे हम green इसको भी select करेंगे हम और last command को repeat करने के लिए हम यहाँ f4 press कर देंगे इसको भी select करेंगे f4 press करेंगे save select करेंगे f4 press कर देंगे इसको भी select करेंगे और f4 press कर देंगे और यह road number वाली heading को भी select करके f4 press कर देंगे फिर से insert पर जाएंगे shapes पर click करेंगे और यहाँ से rectangle shape क्लिएंगे का लींगे ग्यात्तार यूंसे तिह थोड़ा चूटा कर लेंगे हो इतना रखेंगे पर मेंट पर जाएंगे शेयप फिल पर जाकर कब लेंगे कब लाइंगे ओब लैंग फिसक कर लिए फिर से इनसर्ट पर जायेंगे शे प कल atrav करेंगे तो यहां पर करेंगे और के क्लिक करेंगे और इडिट पइंट्स पर किलिक करेंगे और यह को थोड़ा पीछे की तरफ ड्रैक करेंगे तो शेप में इस तरह का इफेक्ट आ जाएगा फॉर्मेट पर जाएगे शेप आउटलाइन पर जाकर नो आउटलाइन करेंगे शेप फिल पर जाकर वाइट कलर ले लेंगे अब हम यहां पर इंस्टिट्ट का लोगो इंसर्ट कर कि रहा है वहां से स्लेक्ट कर देंगे इसके साइज को सकते हैएज को छोटा बडा कर सकते हैं तो हमने यहां और शेप्स पर क्लिक करेंगे और यहां से टेक्स बॉक्स ले लेंगे एक और यहां पर ड्रॉ कर लेंगे कि यहां पर हम इंस्टिटूट का नाम टाइप कर देंगे Ctrl A Press करके Text को Select करेंगे Home पर जाएंगे और Font Size increase कर देंगे और Bold कर देंगे यहां Format पर जाएंगे Shape Fill पर जाकर No Fill करेंगे Shape Outline पर जाकर No Outline करेंगे Home पर जाएंगे और यहां से Text Color कर देंगे White इसको यहां पर Adjust कर देंगे बड़ा font size कम कर लेंगे इसका बड़ा और कम करेंगे size इस तरह से हम यहाँ पर इसको adjust कर देंगे फिर से insert पर click करेंगे chips पर click करेंगे और text box insert कर लेंगे यहाँ पर हम institute का address टाइप करेंगे जूम कर लेंगे इसको थोड़ा इस तरह से और address टाइप कर लेंगे address टाइप कर देते हैं हम चल्दी से कंट्रोल ए प्रेस करके टेक्स को select कर लेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर क्लिक करेंगे line and paragraph spacing पर और यहां से remove space after paragraph पर क्लिक कर देंगे hold कर देंगे और font size करेंगे 5 पर पर जाएंगे shape fill पर जाएंगे no fill करेंगे shape outline पर करेंगे और नो आउटलाइन करेंगे और इसको एड़ेस्ट कर लेंगे हम यहाँ पर यहाँ पर जाएंगे और फॉंट कलर कर देंगे वाइट यह दिखिए एड्रस यहाँ पर एड़ेस्ट हो गया है अब हम यहां पर बार कोड इंसर्ट करेंगे बार कोड के लिए हम यहां फिर से एक और टेक्स बॉक्स इंसर्ट करेंगे शेप्स पर जाएंगे और टेक्स बॉक्स इंसर्ट कर लेंगे यहां पर इस तरह से यहां पर student की कुछ information टाइप कर देंगे जैसे name, class और roll number Ctrl A प्रेस करके text को select कर लेंगे और home पर click करेंगे और यहां से font पर click करेंगे और यहां पर यह barcode 39 की नाम से जो font है इसको select कर देंगे यह font अगर आपकी system में नहीं है तो वीडियो के description box में देगे link पर click करके आप इस font को download कर सकते हैं क्लिक करेंगे यहां पर size थोड़ा कम कर लेंगे format पर जाएंगे shape fill पर जाएंगे no fill करेंगे shape outline no outline अब इसको यहां से इस जैसे यहां पर adjust कर देंगे यहां पर font size थोड़ा सा increase कर सकते हैं तो हमने 10 कर दिया है बार कोड भी यहां पर आ गया है scanner से scan करके इस बार कोड से आप student की information को decode भी कर सकते हैं फिर से insert पर जाएंगे और shapes पर click करेंगे और यहां से एक और text box ले लेंगे और यहां पर draw कर लेंगे इसमें हम type कर लेंगे principle control एप्रेस करके text को select कर लेंगे और पर जाएंगे और font size कम कर देंगे पर जाएंगे शेफ फिल पर जाकर नूफिल करेंगे shape outline पर click करके नूब आउटलाइन कर देंगे और यहां से font color करेंगे white और यहां से bold कर देंगे इसको यहां पर adjust कर देंगे principle के signature के लिए inlines पर right click करके आप इनको ignore once पर click करके remove कर सकते हैं यहां पर भी right click करेंगे ignore once पर click करेंगे right click करेंगे अब यहां वीव पर जाकर zoom out करेंगे 100% अब देख सकते हैं यह student ID card बनकर तयार हो गया है फोड़ा सा zoom in करेंगे यह आप यहां पर देख सकते हैं ctrl p press करके आप यहां से print preview देख सकते हैं तो इस तरह से बड़ी आसानी से आप Microsoft word में student ID card डिजाइन कर सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें अन्य लोगों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करें आपस करें मीडरी आयँ वीडियर कि यू ख्वीड अवीड़ी आपको हमारी वीडियो लोग तो यह आपशनी से जीडियोओ OutardeANT।